दोस्तो दोस्तो आज हिंदुस्तान में एक opposition party की कमी है इसका ये मतलब नहीं है कि इस देश के अंदर political parties नहीं है जो opposition के अंदर है बिलकुल है पर अगर मैं आपसे पूछ हूँ कि इस देश की ओपोजेशन पार्टी इसकी बहले कॉंग्रेंस, RGD, NCP, शिर सेना, TMC, उनका एजेंडा क्या है? एक common national एजेंडा क्या है? मैं आपको अगर एक चीज का बोलूँगा कि इस दो किस मुद्धे के लिए खड़े हो रहे हैं, इनको क्यों वोट किया जाए? आप सिर्फ एक ही बात से इनका जवाब दे सकते हैं, कि इनका पूरा का पूरा politics, जो मैंने आपको 2017 में भी कहा था, anti-modism में believe करती है, anti-BJP-ism में believe करती है, अब इतियास उठा के देखिए, कोई भी party anti-politics के अंदर successful नहीं हो पाई है, जब JP ने भी इंदरा गांदी को हरा आया था, उनकी politics anti-indra नहीं थी, उनकी politics anti-emergency थी और एक alternative minimum program की तुरुआया थी, JP was a leader who was of stature and credibility, आज इस देश के opposition parties में एक भी ऐसा leader नहीं है, जिसकी credibility mass face में है, अगर कोई party के पास agenda है, तो credible leader नहीं है, इसका उधारण आपने विहार चुनाव में देखने को मिला, RJD ने seats Congress party को राहूल गांदी बना रहते चुट्कियां, शिमला में हुआ क्या, मागडबंधन को जो चुनाव जीतना था, वो चुनाव हार गई, गुजराच चुनाव में क्या हुआ था, Congress party का जीता जाता चुनाव था, बीजेपी ने वापस से जीत, हार के अंदर से खीच चली, तो मुद्दा ये है दोस्तों, कि आज इस देश की राजनीती में अगर आपको चुनाव जीतना है, तो आपको जनता में 24 गंटे, 365 दिन काम करना होगा, क्या इस देश की opposition parties 24 गंटे, 365 दिन काम कर रही है, यह नहीं कर रही है, आरजेडी ने चुनाव हारने के बाद क्या, क जनता को पीटना शुरू कर दिया, उसके बाद कांगरेस पार्टी ने चुनाव हारने के अद किया, कि आपस में लड़ लिए, राहूल गांदी थे, पहले सुनिया गांदी थी, राहूल गांदी आया, राहूल आय, सुनिया प्रियंकाईनी में यह लोग गुमते रहते हैं पर कौन सा ऐसा लीडर है जिसकी क्रेडिबिलिटी को लोग विश्वास करेंगे, कोई नहीं, और इसी लिए मैं कहा रहा हूँ, इंडिया is oppositionless and this opposition, whatever is there, is directionless, agendaless and commitment phobic.